Wherever we go, we'll always know.
Hi guys, welcome to the love and light 369 tarot. कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, मैं हाजिर हूँ आप सभी के सामने एक और न्यू रीडिंग लेके, और रीडिंग होगी लेट नाइट थॉट्स के लिए। देखिए कि आपके पर्सन के लेट नाइट थॉट्स क्या हैं। ये लेट नाइट ही आती है वीडियो, सो अभी हम करंटली एनर्जीज देखेंगे, उसमें लेट नाइट थॉट्स आ जाएंगे इनके। एंड लेट्स सी कि अभी क्या कुछ चल रहा है उनके दिलो दिमाग में, उनकी उनकी फीलिंग्स, उनके इमोशंस आपको लेकर के। तो ये एक general timeless and collective reading है, आप इसे जब मर्ज़ी देख सकते हो, आपको हेल्प करेगी। और अगर आप उससे पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हो तो स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर दिए गए हैं, आप उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सो चलिए शुरू करते हैं और देख लेते हैं क्या आता है रीडिंग में। So be positive. Please universe guide कीजिए हमारे व्यूवर जिस पर्सन के बारे में सोच रहे हैं उस पर्सन के लेट नाइट थॉट्स क्या हैं हमारे व्यूवर्स के लिए। Please angel spirit guides guide कीजिए। I need your time and commitment. I have told my family about you. I really haven't been happy without you. I need you to need me like I need you. I could never forget about you. I do talk about you. Bottom of the deck है I know I'm the one to blame. कुछ तो आपकी पर्सन ने ऐसा किया है जिसके बाद वो अपने आप को ब्लेम करते हैं चीज़ों के लिए कि यस मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी, मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ इन सब चीज़ों के लिए। या तो इनका कुछ फैमिली इशू चल रहा था, या ये खुद गए हैं आपकी लाइफ से निकल के ये कह कर के कि कुछ नहीं हो सकता है। और ये, या तो मैं ये कहूँ कि इन्होंने डर के मारे स्टैंड नहीं लिया आपके लिए, या ये खुद ही ये कह के गए हैं कि अब कुछ हो नहीं सकता है, मैं और तुम्हारे साथ आगे नहीं बढ़ सकता एंड ऑल। तो ये कह के गए, बट इनके हाल मैं आपको बता देती हूँ, मुझे ऐसा दिखाई देता है कि आपके पर्सन हाल फिलहाल आपके लिए बहुत ज़्यादा क्रेव कर रहे हैं।
उनको आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, वो आपको भुला नहीं पा रहे, अपने दिमाग से आपको निकाल नहीं पा रहे हैं, ठीक है। फॉर श्योर यहाँ पर सेपरेशन चल रहा है, सेपरेशन नहीं तो आ, कुछ तो ऐसा इशू चल रहा है जिसकी वजह से फ्यूचर की टेंशन है बहुत ज़्यादा, ऐसा कुछ। ओके, मुझे ऐसा दिखाई देता है कि आपके पर्सन को आपकी ज़रूरत है, उनको आपसे टाइम भी चाहिए और आपसे कमिटमेंट भी चाहिए, मतलब कि उनको आपके साथ रहना है, सिंपल सी चीज़ है। I feel कि अपनी फैमिली को भी आपके बारे में बता रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं, अपनी फैमिली से बात कर रहे हैं आपके लिए। अब वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली बट वो कर रहे हैं, ठीक है, ऐसा दिखाई देता है यहाँ पर। आ, क्यों ऐसा कर रहे हैं? क्योंकि ऐसा करने पर ये मजबूर हो गए हैं। मजबूर क्यों हुए हैं? क्योंकि इनका मन ही नहीं लग रहा आपके बिना, ये खुश नहीं है आपके बिना, ये आपको भुला नहीं पा रहे हैं, अपने दिमाग से नहीं निकाल पा रहे हैं। चौबीसों घंटा आप इनके दिमाग में रहते हो। दूसरा, अगर इनसे कोई कुछ पूछे तो ये आपके बारे में उनको बताते भी हैं, आपकी ही ये बातें करते रहते हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई देता है, क्योंकि आप उनके दिमाग में घूमते रहते हो तो ये आप ही की बातें करते रहते हैं। कोई उनके क्लोज़ हैं, क्लोज़ फ्रेंड है या सिबलिंग्स या कज़न्स, तो ये आप ही के बारे में बात करते रहते हैं, आप ही के बारे में बताते रहते हैं। या कुछ लोगों की आदत होती है, ख़ास तौर पे लड़कियों की होती है, कि वो अपनी बेस्ट फ्रेंड को हर चीज़ बता देती हैं जाके, और जब तक ना बताए चैन नहीं पड़ता, और पूरी कहानी बताती हैं, एक एक वर्ड, you know, कोई भी मिस ना हो जाए कहीं। सो, um, ये जो चीज़ है ये थोड़ी, मैं ये कहूँगी कि जो लोग मिच्योर होते हैं ना, उन वो लोग इस चीज़ को बंद कर देते हैं कहीं ना कहीं। तो जिन मैं यहाँ पर ऐसा देख रही हूँ कि ये जो बताने वाली कहानी है ये भी थोड़ी इनमेच्योर एनर्जी है, मतलब कि आ, ये कुछ ऐसा होगा कि ये मान सकते हो कि ट्वेंटी से ट्वेंटी थ्री के बीच की जो एज है, ठीक है, तो हो सकता है कि आपके पर्सन इस एज के हों, ठीक है। इससे ज़्यादा है तो यहाँ पर सिंपल सी चीज़ है कि वो ज़्यादा नहीं किसी को हर चीज़ बताते होंगे, फिर तो बहुत क्लोज़ जो उनके हैं अगर हैं तो ही बताते होंगे, अदरवाइज़ नहीं। ओके, बट यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई देता है कि ये आपकी ही बातें करते रहते हैं, आप उनके दिमाग में रहते हो हमेशा, एंड ये खुश नहीं है आपके बिना, ठीक है। और हर चीज़ के लिए खुद को रिस्पॉन्सिबल भी मान रहे हैं, क्योंकि बॉटम ऑफ the deck से वही आया कि खुद को ब्लेम कर रहे हैं चीज़ों के लिए। Let's see, यहाँ से देखते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए हमारे व्यूवर्स जिस पर्सन के बारे में सोच रहे हैं उनकी फीलिंग इमोशंस क्या हैं, उनके लेट नाइट थॉट्स क्या हमारे व्यूवर्स के लिए। Six of swords, Two of Cups, Four of Cups, Queen of Pentacles, Page of Cups. Age gap हो सकता है आप दोनों के बीच में। Queen of Wands and third party issues भी हो सकता है हुए हों, इन्होंने आपकी जगह किसी और को चूज़ किया, ठीक है, लेकिन अब ये खुद ही पछता रहे हैं किसी और को चूज़ करके, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई देता है। <clears throat> third party इश्यूज दिखाई देते हैं मुझे। आ, अभी मुझे ना क्या दिखाई दे रहा है, देखो कुछ ऐसा मुझे दिखाई देती है एनर्जी कि या तो एज गैप है आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा, ठीक है, या मुझे ऐसा दिखाई देता है कि अगर एज गैप नहीं भी है ना आ, तो भी कुछ ऐसा है कि आपका नेचर बहुत चाइल्डिश है, ठीक है, या मैं ये कहूँ कि आ, आपके पर्सन आपसे एज में छोटे लेकिन वो बहुत सीरियस रहते हैं, ठीक है, ऐसे एक्ट करते हैं जैसे कि वो बहुत मैच्योर है, बहुत समझदार है, और आप हो सकता है उनसे एज में ज़्यादा हो लेकिन आप बिल्कुल बच्चों के जैसे एक्ट करते हो। या ये वाइस वर्सा भी हो सकता है कि आप उनसे छोटे हो लेकिन बहुत सीरियस हो, वो आपसे काफ़ी बड़े हैं लेकिन चाइल्डिश है। तो ये कुछ कॉम्बो कॉम्बिनेशन मुझे दिखाई देता है आप दोनों के बीच में नेचर वाइज। सो ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। अब आप यहाँ पर खुद ही देख सकते हो ओवर थिंकिंग है, आपके पार्टनर आपको स्पाई करते हैं, मैं आपको बता दूँ, ठीक है, वो आपको स्पाई करते हैं, आपके ऊपर नज़र रखते हैं क्योंकि वो आपको बहुत मिस करते हैं, आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड हैं। ऐसा मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि आपके जो पर्सन है ना, अगर उन्होंने third party में भी अगर वो गए, किसी तीसरे पर्सन को भी चूज़ किया, तो भी वो आप ही के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है, एंड आपको फिर से अप्रोच करने के बारे में भी सोच रहे हैं, बट अप्रोच करने से पहले कहीं ना कहीं मन में रिजेक्शन का डर भी आता है, क्योंकि ये खुद ही गए थे तो अभी खुद कौन सा मुंह लेकर के आपके सामने आए, सिंपल सी चीज़ है। बट एक चीज़ क्लियर है कि ये कहीं ना कहीं खुश नहीं है, आप खुद देख सकते हो। ये आपका साथ चाहते हैं, I need your time and commitment, आपका साथ चाहते हैं, टू ऑफ कप्स की एनर्जी है, आपका साथ चाहते हैं क्योंकि I think इन्होंने देख लिया है कि औरों में वो बात नहीं है जो कि आपके साथ फील हुई है, आपके साथ एकदम से कनेक्शन फील हुआ है, आपके साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड फील हुआ है, आपके साथ ऐसा फील, बहुत सिक्योर फील करते हैं, बहुत कंफर्टेबल फील करते हैं। आपके साथ इनको ऐसा फील होता है कि आप इनका साथ कभी नहीं छोड़ोगे। बट इन्होंने और जो ट्राई किए ना उसमें मतलब इनको और भी अच्छे से, या फिर मैं ये कहूँ कि उनको इस चीज़ की रियलाइजेशन ही औरों के साथ डील करके हुई है कि औरों के साथ इन्होंने डील किया, इन्होंने देखा कि और कैसे ट्रीट करते हैं एंड औरों के साथ क्या कनेक्शन बनता है, और देन उस टाइम इन्होंने रियलाइज़ किया कि इससे बेटर कनेक्शन नहीं होगा, इससे बेटर पर्सन नहीं होगा। तो ये वही वाली एनर्जी है। आपका नेचर इनको बहुत पसंद है, ऐसा मैं यहाँ पर देख रही हूँ। आपका जैसा भी नेचर, आप चाइल्डिश हो या आप काफ़ी, मुझे ऐसा दिखाई देता है कि आप में से कुछ लोग थोड़े चाइल्डिश हैं और अपने करियर में अभी काम कर रहे हैं, एंड आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो काफ़ी स्टेबल है, इंडिपेंडेंट है एंड, um, समझदार हैं, हर, um, हर चीज़ को you know, um, बहुत अच्छी तरीके से डील करते हैं, लाइक रिस्पॉन्सिबल पर्सन, ठीक है। अब मैं ऐसा नहीं कह रही कि चाइल्डिश लोग रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं, बट एक चीज़ है कि आप पे अभी शायद इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आई है, लेकिन जो दूसरी एनर्जी है उसके पास ऑलरेडी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ओके, तो अभी आप, आप में से कुछ लोग अभी करियर में काम कर ही रहे हैं, ठीक है, और कुछ लोग ऐसे हैं जो कि स्टेबल हैं। तो यहाँ पर मुझे क्लियर दिखाई देता है कि आपका जो भी जैसा भी नेचर है ना, आपके पर्सन आपको पसंद करते हैं, ठीक है। आप उनके दिमाग से नहीं निकल रहे हो। I could never forget about you, ये भी था मैसेज, और यहाँ पर भी वही एनर्जी निकल के आई है कि आपके पर्सन जो है आपको नहीं भूल सकते, क्योंकि आपने एक ऐसी जगह बना लिया उनके दिल में, आपने उनकी लाइफ में एक ऐसी जगह बना ली है कि वो चाह कर के भी ना आपको नहीं भुला सकते, वो चाह कर के भी आपसे दूर नहीं हो सकते। और ये चीज़ वो भी जानते हैं कि मैं उसको नहीं भूल सकता लाइफ टाइम तक। वो जो भी है जैसी भी है, लेकिन उसने कुछ तो ऐसा जादू किया है कि वो कहीं ना कहीं दिल पे राज करती है या दिल पे राज करता है। तो you know, um, मुश्किल है आपको अपने दिलो दिमाग से निकालना। यहाँ पर अगर मैं साइन की बात करूँ तो सबसे पहले है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस, कर्क, मीन और वृश्चिक राशि। फिर उसके बाद में है एरीज, लियो एंड सैजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि and Taurus, Virgo and Capricorn, वृषभ, कन्या और मकर राशि। देखा जाए तो गाइस साइन यहाँ पर सारे ही अवेलेबल है। एयर साइन भी यहाँ पर अवेलेबल है बहुत अच्छे खासे तरीके से, जेमिनी, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला और कुंभ राशि। तो साइन यहाँ पर सारे अवेलेबल है। कुछ कॉम्बो मैं बता देती हूँ, आप में से कुछ लोगों का अर्थ और वाटर का कॉम्बो हो सकता है, वाटर साइन को ध्यान रखना, ठीक है। अर्थ या वाटर का कॉम्बो हो सकता है। वाटर में आता है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस, कर्क, मीन और वृश्चिक राशि। अर्थ में आता है टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या और मकर राशि। या आप में से कुछ लोगों का वाटर और फायर का कॉम्बो हो सकता है और फायर साइन में आता है एरीज, लियो एंड सैजिटेरियस, मेष, सिंह और धनु राशि। तो मुझे यहाँ पर दिखाई देता है कि ये कॉम्बो आपका हो सकता है।
और इस वक्त ना मुझे ऐसे भी दिखाई देता है कि आपके जो पर्सन है वो मूड स्विंग से भी गुजर रहे हैं। अभी उनकी अगर मैं जैसे कि ये एनर्जी तो मैंने देख ली, अब मैं अगर आपको clear clear to the point उनके लेट नाइट थॉट्स अगर बताऊँ तो लेट नाइट थॉट्स ये हैं। सबसे पहला थॉट जो मैं यहाँ पर देख रही हूँ वो ये कि आपके पर्सन जो है इस चीज़ को फील कर पा रहे हैं कि आपके बिना खुश नहीं रह सकते, मतलब उनको ये चीज़ फील हो रही है, अंदर से वो इस चीज़ को फील कर पा रहे हैं कि यार मैं उसके बिना खुश नहीं रह सकता, कुछ तो करना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा, वो आपको अप्रोच करने के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन और I think वो बहुत बारी सोचते भी हैं, हर रात सोचते हैं, लेकिन सुबह होते होते थोड़ी हिम्मत कम हो जाती है। बट मुझे ऐसा दिखाई देता है कि वो आपको अप्रोच करने के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन उनके मन में रिजेक्शन का डर आ जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से फिर वो स्टक हो जाते हैं। हर रात वो आपको स्पाई करती है, ठीक है। ख़ास तौर पर आज हम देख रहे हैं एनर्जी, तो हाँ मैं यहाँ पर ये कहूँगी कि वो आपको स्पाई करते हैं, आपके ऊपर नज़र रखती है। कुछ लोगों के लिए ऐसा है कि आपकी फ़ोटोज़ वगैरह भी वो रात को देख के सोते हैं, ठीक है, क्योंकि वो भी एनर्जी यहाँ पर निकल के आ रही है। तो ये मेनली मुझे थॉट्स दिखाई देते हैं और प्लस ये उदास है, इनकी जो एनर्जी है वो ये कि उदास है, ये हैप्पी नहीं है, मूड स्विंग्स इनको हो रही हैं। ओके, let's see यहाँ से आपके लिए आ, क्या मैसेज है। प्लीज़ यूनिवर्स इस RELATIONSHIP के लिए क्या मैसेज है बताएं। यहाँ से हमें अनएक्सपेक्टेड चीज़ें भी देखने को मिल सकती है, कुछ पास्ट रिलेटेड चीज़ें, कुछ फ्यूचर रिलेटेड और कुछ प्रेजेंट रिलेटेड, ठीक है। तो आप देखना आपसे क्या रिलेट करता है। कमिटमेंट फोबिया, हो सकता है आपकी पर्सन रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागते हैं, बात करने को तो बात कर लेंगे लेकिन हमेशा रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागेंगे, ऐसा कुछ है यहाँ पर। मैसेज इनकी तरफ से आ सकता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी से क्यों भागेंगे? क्योंकि इनको कमिटमेंट से रिलेटेड इशू है, इसलिए मैसेज इनकी तरफ से आ सकता है, ये मैं देख रही हूँ यहाँ पर। सोलमेट्स हो, हो आप दोनों, I feel आप SOULMATE कनेक्शन में हो इनके साथ। हैप्पीनेस, आप उनकी हैप्पीनेस हो, जो कि मुझे यहाँ पर दिखाई भी देता है कि वो आपके बिना खुश नहीं है। तो यस, अगर वो आपके बिना खुश नहीं है तो आपके साथ खुश है ना, तो आप उनकी हैप्पीनेस हो। वेट, इमेजिन, I think वो आपको इमेजिन भी करते रहते हैं आपके साथ। ये, ये भी मैसेजेस आ रहे हैं। third party सिचुएशन जो कि मुझे दिखाई दी थी यहाँ पर। लैक ऑफ केयर, हो सकता है एक टाइम पर आपके पर्सन ने जो है बिल्कुल ही केयर करना बंद कर दी थी आपकी, वो केयर नहीं कर रहे थे, ध्यान नहीं दे रहे थे, रिस्पेक्ट नहीं कर रहे थे, और ये सब हुआ था third party के आने की वजह से। और आई थिंक इस वजह से इस रिश्ते में बहुत ज़्यादा इशू हो गए। डिफरेंसेस हो सकता है आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस भी हों। कॉल, तो कॉल और मैसेज का दोनों है, तो कॉल या मैसेज दोनों में से कुछ भी या दोनों भी आ सकते हैं आपके पर्सन की तरफ से, ठीक है। फियर ऑफ रिजेक्शन जो कि है यहाँ पर कार्ड्स में भी एनर्जी आई है कि आपके पर्सन को डर है कि कहीं आप रिजेक्ट ना कर दो, तो रिजेक्शन की एनर्जी है यहाँ पर। ब्रेकअप हो सकता है आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि कहीं मैं उससे बात करूँ, अभी ऐसा कुछ है नहीं ब्रेकअप जैसा, और रिजेक्ट करके कहीं ब्रेकअप ना कर ले, मे बी डर, you know कि कहीं सब कुछ ख़त्म ना हो जाए, इस चीज़ का डर है। एज डिफरेंसेस जो कि मैंने अभी बोला था, एज डिफरेंसेस हो सकते हैं और यहाँ पर निकल के आया भी है, तो आप दोनों के बीच में strongly age difference. Over thinking बहुत कर रहे हैं आपके पार्टनर। एंड यहाँ पर है कास्ट डिफरेंसेस हो सकते हैं आप दोनों के बीच में, कि कास्ट आप दोनों की अलग अलग है। एंड मैरिज मटेरियल, आप इनको एकदम मैरिज मटेरियल लगते हो, तो ये मैसेजेस है। एक इमोशनल कनेक्शन ही आपके साथ फील करते हैं, तो ये मैसेज आपके लिए है। एंड लेट्स सी यहाँ से यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए क्या गाइडेंस है वो भी मैं देख लेती हूँ। वेट, मैं एंजल मैसेजेस देखती हूँ या फिर वेट, मैं आपके लिए बाबा के मैसेजेस देखूँगी गाइस, कि बाबा की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज है। प्लीज़ बाबा गाइड कीजिए हमारे व्यूवर्स को, उनके लिए क्या मैसेज है आपकी तरफ से, प्लीज़ दीजिए। ओके, ये लूँगी मैं। Be the light, okay, balance, one more card, soul journey, Dhoni. बाबा यहाँ पर आपको कह रहे हैं कि यहाँ पर अगर मैं एक वर्ड में बोलूँ ना तो बाबा कह रहे हैं संभालो अपने आप को, ठीक है। जो आप कर रहे हो उसके लिए नहीं बनाए गए हो। आप अपनी लाइफ को पूरा किसी और के ऊपर डिपेंड करके बैठे हो। आपने अपनी लाइफ में अंधेरा भर लिया है, आपने अपनी लाइफ को, अपनी अपनी लाइफ का बैलेंस पूरा बिगाड़ लिया है। आपकी जो सॉरी गाइस, सो आपने अपनी पूरी जर्नी को ही डिस्टर्ब कर लिया। मतलब कि आप जिस चीज़ के लिए आए हो उस चीज़ पर तो आपका ध्यान ही नहीं है। देखो यहाँ पर सिंपल सी चीज़ है, एक RELASTIONSHIP बहुत मैटर करता है। देखो बाबा की तरफ से जो मैसेज है वो मैं आपको दे रही हूँ। जैसे बाबा यहाँ पर ये कह रहे हैं कि RELASTIONSHIP मैटर करता है, RELASTIONSHIP भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि बाकी की चीज़ें हैं। लेकिन आपको ना अपनी लाइफ का सुख चैन और बैलेंस खो करके अगर कोई चीज़ हो रही है तो इतना ध्यान मत दो उसके ऊपर। फिर मतलब यहाँ पर आपको ये कहा जा रहा है कि प्रायोरिटी पहले खुद को रखो, खुद का सुकून चैन बैलेंस नहीं खोना चाहिए। आपकी एक जर्नी है, उस पर आप, उसको आपको फॉलो करना है, उस पर आपको चलना है। आप वो जर्नी फॉलो करोगे, सारी चीज़ें आपको फॉलो करेंगी। आप क्या कर रहे हो, अपनी जर्नी को फॉलो करने के अलावा बाकी सबको फॉलो कर रहे हो, लेकिन अपनी जर्नी को फॉलो नहीं कर रहे हो। इससे क्या हो रहा है कि सब दूर ही जा रहे हैं आपसे। लेकिन जब आप अपनी जर्नी को फॉलो करने लग जाओगे तो ऑटोमेटिकली चीज़ें आपके पास भागी दौड़ी चली आएंगी। मीन्स यहाँ पर ये है कि अपनी, जैसे आपको यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि सारी टेंशन्स को साइड रख के जस्ट ये सोचो मैं अपनी लाइफ में क्या एक्साइटिंग कर सकती हूँ, मैं अपनी लाइफ में क्या अच्छा कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, मेरी लाइफ में और भी चीज़ें हैं तो मैं उनको कैसे बेटर कर सकती हूँ, मैं अपने साथ कैसे खुश रह सकती हूँ, अपने लिए क्या कर सकती हूँ। मतलब यहाँ पर ना बाबा यहाँ पर ये कहना चाहते हैं कि आपको अपनी लाइफ में चीज़ों को ढूंढना चाहिए। आप किसी दूसरे के साथ हैप्पीनेस ढूंढ रहे हो, आप किसी दूसरे के साथ चीज़ों को ढूंढ रहे हो, आपको अपने साथ चीज़ों को ढूंढना चाहिए, ठीक है। जब आप ऐसे करोगे ना, जब आप ये करोगे कि मुझे ये काम करना अच्छा लग रहा है, मुझे ऐसा करना है वैसा करना है, तो आप अपनी सोल जर्नी पर भी पहुंचोगे। और सोल जर्नी सबको अकेले ही तय करनी होती है, कोई किसी का साथ नहीं देता है। तो यहाँ पर ना अपनी लाइफ को बैलेंस करो, ठीक है। अपनी लाइफ से एक्सपीरियंसेस लो, जो भी तकलीफ़ आपको मिली, दुख मिली, उन्होंने क्या सिखाया आपको, उससे सीखो, ठीक है। जब आप उससे सीखोगे तो आपको खुद को जो एक रास्ता दिखेगा, प्लस आपके पास एक्सपीरियंस आएगा। अगर आपके पास ऐसा कोई पर्सन आता है जो आपकी जैसी सिचुएशन से डील कर रहा है तो आप उसको भी गाइड कर पाओगे। तो यहाँ पर ना सिंपल सी चीज़ ये है कि जैसे बाबा कह रहे हैं कि अपनी लाइफ से कनेक्ट हो जाओ। आप जितना अच्छे से अपने पार्टनर को जानते हो ना, जितना अच्छे से उनकी पसंद नापसंद का ख्याल रखते हो, बिल्कुल वैसे अपना ध्यान रखने लग जाओ, अपने लिए करने लग जाओ, तो जो बाकी की चीज़ें हैं ना वो अपने आप आपकी लाइफ में आ जाएंगी। ऑल राइट, तो ये आपको कहा जा रहा है। सो या thank you so much guys, ये थी आप लोगों के लिए एक छोटी सी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट की हो, आई होप आपको पसंद आई हो। रेजोनेट की हो तो मुझे बताना ज़रूर कमेंट बॉक्स में। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care, see you again.